Dragon ball Super के Granola arc की स्टोरी लाइन ऑलमोस्ट अपने क्लाइमैक्स पर आ गई है, क्योंकि विक्ट्री उचिडा ने जंप फेस्टा के अंदर ये अनाउंस किया था कि Granola arc 2022 के मिड तक ओवर हो जाएगा। साथ ही Granola arc का फाइनल बैटल भी जल्द ही स्टार्ट हो जाएगा। और अभी जिस पॉइंट पर Dragon ball Super का मंगा चैप्टर 81 एंड हुआ था, उसे तो यार अब ये बात बिना किसी डाउट के कंफर्म हो चुकी है कि इस आर्क का फाइनल बैटल स्टार्ट हो चुका है। मंगा चैप्टर 81 के आखिरी में Goku Gas को लेकर एक डिफरेंट प्लैनेट पर चला गया था और उसके बाद वो दोनों अपनी अपनी टेलीपोर्टेशन टेक्निक्स को यूज करते हुए यहाँ पर एक दूसरे के पीछे निकल गए थे। तो अब अपने माइंड के अंदर ये क्वेश्चन पॉपअप होता है कि आखिर Goku Gas को लेकर कहाँ गया है। लोकेशंस की अगर बात करें तो अपने माइंड के अंदर कई सारी लोकेशंस पॉपअप होती हैं, जैसे beerus एंड विस के पास, मीरुस के पास, Broly के पास, फ्रीजा के पास और इवन अर्थ पर भी जा सकता है। बट इतना तो कंफर्म है कि Goku इन लोकेशंस में से किसी एक लोकेशन पर गया होगा। Goku बिना किसी डाउट के किसी रैंडम प्लैनेट पर भी जा सकता है, बट यार जितना अभी Goku के पास स्टेमिना बचा है और जैसी Goku की कंडीशन है, उससे मुझे बिल्कुल नहीं लगता कि वो Gas को इस कंडीशन में वन ऑन वन बैटल के अंदर डिफीट कर सकता है। Goku को इस टाइम बिना किसी डाउट के थोड़े टाइम और हीलिंग की ज़रूरत है, क्योंकि in the end final battle तो Goku को ही करना है। आप चाहे Dragon ball की हिस्ट्री को उठाकर देख सकते हो, ज़्यादातर Goku ही आखिरी टाइम में मेन विलन को डिफीट करके एक्चुअली में आर्क का फाइनल हीरो बन जाता है। अब चाहे जैसे भी हो, बट Goku जल्दी अपने आप को हील करके Gas के साथ अपने फाइनल बैटल को स्टार्ट कर देगा। तो हीलिंग के लिए Goku के पास दो ऑप्शंस हैं, या तो Goku अर्थ पर जाकर कॉरिन से सेंजोबिन ले ले, या फिर वो beerus के प्लैनेट पर जाकर विस से थोड़ी सी हेल्प ले ले। Goku बिना किसी डाउट के अर्थ पर भी जा सकता है, बट यार Gas भी उसके पीछे वहां पर पहुंच जाएगा और Gas Goku को इतना टाइम नहीं देगा कि वो कॉरिन से सेंजो बीन्स को ले सके। हालांकि गोहान अर्थ पर ही है, बट गोहान इसी बात का तो वेट नहीं कर रहा कि Goku आएगा और वो अपने डैड को थोड़ा टाइम देने के लिए यूनिवर्स के स्ट्रॉन्गेस्ट वॉरियर से बैटल करेगा। तो अर्थ के बाद अपने पास नेक्स्ट लोकेशन beerus का प्लैनेट आता है। वहाँ लोगों के डेंजर में होने का खतरा भी नहीं है, क्योंकि वहाँ पर जो लोग रहते हैं वो Gas को बड़े आराम से पानी पिला सकते हैं। मुझे लगता है कि Goku पहले तो Gas को लेकर ऐसे ही कई और प्लैनेट्स पर घूमेगा और आखिरी में वो Gas को लेकर beerus के प्लैनेट पर चला जाएगा। वहाँ अगर Gas कुछ उल्टी सीधी हरकत भी करता है तब तो उसे यूनिवर्स के ट्रू स्ट्रॉन्गेस्ट वॉरियर को झेलना पड़ेगा, जहाँ पर मुझे नहीं लगता कि Gas के जीतने के यहाँ पर सिंगल परसेंट भी चांसेस हैं। अगर Gas की टक्कर लॉर्ड beerus से होती है तब तो यार बिना किसी डाउट के beerus बड़ी आसानी से Gas को वाइप आउट कर देगा। बट अगर Gas की टक्कर लॉर्ड beerus से नहीं होती तब तो Goku विस से हेल्प मांगेगा और उसे कम्प्लीटली हील करने के लिए कहेगा। और अगर Goku एक बार अपनी फुल पावर पर आ गया तब तो अपन को मास्टर्ड ultra instinct Goku का एक भयंकर बैटल Gas के साथ देखने को मिलेगा, जो कि इस आर्क का फाइनल बैटल होगा। हालांकि Gas तब भी Goku से ज़्यादा पावरफुल होगा, बट यार Goku ने ना जाने कितनी बार अपने से पावरफुल अपोनेंट्स को धूल चटाई है, तो Goku यहाँ पर भी कुछ ना कुछ मैनेज कर लेगा। Goku Broly एंड beerus के पास भी जा सकता है, बट यार इनके पास जाने का कोई सेंस नहीं बनता। ये सिनारियो बस इस आर्क के स्टोरी लाइन को थोड़ा लंबा कर देगा और इस हिसाब से ये आर्क दिए गए टाइम पीरियड के अंदर ओवर नहीं होगा, क्योंकि चाहे जो भी हो बट आखिरी बैटल तो Ultra instinct Goku को ही करना है। बाकी आपके आइडिया से नेक्स्ट चैप्टर में क्या-क्या हो सकता है, let me know in comment box. उम्मीद करता हूँ आपको वीडियो पसंद आई होगी। तो यार वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक करो एंड अगर अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो यार वेट किस बात का कर रहे हो, फटाफट चैनल को सब्सक्राइब करते हुए बेल आइकन को ऑन कर लो। So thank you so much for watching and I will see you in next Dragon Ball video. तब तक के लिए गुड बाय।